जी, मैं बताना चाहूँगा कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी का राजधानी भोपाल में कल एक दौरा है। लोकसभा चुनाव से पहले राहुल गांधी मध्य प्रदेश की राजधानी में वो एक बड़ी किसान आभार रैली करने जा रहे हैं और इस दौरे से एक दिन पहले मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार कैबिनेट बैठक करने जा रही है और यहाँ पर लोकसभा चुनाव को देखते हुए राहुल गांधी को राहुल गांधी के दौरे को अहम मानते हुए कैबिनेट बैठक में कई अहम प्रस्तावों को मंजूरी देने की कवायद हो रही है। और मैं बताना चाहूँगा इसमें दो या तीन ऐसे अहम प्रस्ताव हैं जिन पर यहाँ पर बड़ा फैसला किया जाएगा कमलनाथ सरकार ने। मैं बताना चाहूँगा कि अपने वचन पत्र में कर्ज कांग्रेस ने वचन दिया था कि किसानों का कर्जा माफ़ और बिजली बिल हाफ, यानी कि कर्ज माफ़ी के बाद अब कमलनाथ सरकार अपनी कैबिनेट बैठक में किसानों का बिजली बिल हाफ करने को लेकर मोहर लगाने वाली है। और इसी के तहत मैं बताना चाहूँगा कि 10 हार्स पावर तक के कृषि उपभोक्ताओं को इस योजना से लाभ मिलेगा, जिन्हें बारह हज़ार रुपये सालाना अभी तक जमा करने पड़ते थे, उन्हें अब छः हज़ार रुपये जमा करेगा और इस फैसले को आज कैबिनेट बैठक में मंजूरी दी जाएगी। वहीं मैं बताना चाहूँगा कि शहरी बेरोजगार युवाओं को चार हज़ार रुपये प्रति माह बेरोजगारी भत्ता पाँच साल तक दिया जाएगा। यानी कि कमलनाथ सरकार ने जो वादा किया था, कांग्रेस ने चुनाव से पहले जो वादा किया था कि वो बेरोजगारी भत्ता देंगे, तो इसी के तहत कमलनाथ सरकार जो है अब मध्य प्रदेश में कैबिनेट बैठक में चार हज़ार रुपये प्रति माह भत्ता देने का फैसला करेगी और इस पर आज इस प्रस्ताव पर मोहर लगा दिया जाएगा। और इसके लिए नगरीय प्रशासन विभाग ने युवा स्वाभिमान योजना का प्रस्ताव बनाकर भी भेज दिया है। वहीं अगर एक और हम बात करें तो इसमें पर्यटन विभागों को भी बढ़ावा देने के लिए बड़े फैसले लिए जाएंगे आज कैबिनेट बैठक में। चूँकि राहुल गांधी कल भोपाल में आने वाले हैं और यहाँ के जम्बूरी मैदान में वो एक बड़ी किसान महासभा को संबोधित करेंगे और उसमें किसानों को, किसानों ने जो जनादेश दिया कांग्रेस को, उसको लेकर वो आभार व्यक्त करेंगे। वहीं अपनी सरकार का रिपोर्ट कार्ड भी पेश करेंगे। यानी कि राहुल गांधी मंच से सीधे कमलनाथ सरकार ने जो जो वचन निभाए हैं उनका रिपोर्ट कार्ड पेश करेंगे। ऐसे में तमाम इन समीकरणों को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बेरोजगार युवाओं को साधने के लिए आज कैबिनेट बैठक में अहम प्रस्ताव को जो है फैसला लेकर इसे प्रस्ताव को मंजूरी देकर यहाँ पर एक बड़ा ट्रम्प कार्ड चलेंगे, ताकि राहुल गांधी जब अपना उनकी सरकार का रिपोर्ट कार्ड पेश करे तो बेरोजगार युवाओं को किसी प्रकार की कोई शिकायत ना रहे।